दोस्तों, मेरे पास HDFC bank का दो क्रेडिट कार्ड है। एक तो है ये फिजिकल क्रेडिट कार्ड जिसे मैंने ऑनलाइन अप्लाई किया था और अप्लाई करने के मात्र पाँच दिनों के अंदर ही ये फिजिकल क्रेडिट कार्ड मेरे घर पे बाई पोस्ट पहुंच गया। और दूसरा है HDFC bank का वर्चुअल क्रेडिट कार्ड जिसे मैंने पेज ऐप एप्लीकेशन से अप्लाई किया था। जब मैंने अप्लाई किया था तो वो क्रेडिट कार्ड मुझे तुरंत ही मिल गया था, लेकिन जब हम पेज ऐप एप्लीकेशन में लॉगिन करते हैं और वहाँ पे कार्ड वाले सेक्शन में जाते हैं तो यहाँ पर हमारे जितने भी क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड हैं वो सभी कार्ड यहाँ पे दिखाई देंगे। जब हम इन कार्ड पे इस तरीके क्लिक करते हैं तो इन कार्ड का नंबर तो हम देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए, इस वर्चुअल क्रेडिट कार्ड का नंबर तो दिखाई देता है, लेकिन इसका CVV नंबर दिखाई नहीं देता है। हालांकि इसका वैलिडिटी हम चेक कर सकते हैं। यहाँ लिखा है व्यू डिटेल्स, यदि हम इस पर क्लिक करते हैं तो ये क्रेडिट कार्ड जिसके नाम से है उसका नाम तथा इसका वैलिडिटी यहाँ पे दिखाई देगा, लेकिन इसका CVV नंबर हमें कहीं भी पता नहीं चल पाता है। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि HDFC bank के वर्चुअल क्रेडिट कार्ड या फिर वर्चुअल डेबिट कार्ड का CVV नंबर कैसे पता करते हैं। तो HDFC bank के वर्चुअल क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड का CVV नंबर पता करने के लिए अपने मोबाइल के अंदर क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है, ठीक है। और ब्राउजर के सर्च बार में टाइप करना है my cards dot H D F C bank dot com, इतना लिखकर सर्च कर देना है। तो HDFC bank के माई कार्ड वाला वेबसाइट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, हमारे क्रेडिट कार्ड के साथ या फिर डेबिट कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर को हमें यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद गेट OTP पे क्लिक करेंगे तो OTP आ चुका है। OTP को हम यहाँ पे डाल देंगे। चलिए अलाउ कर देंगे। जैसे अलाउ करेंगे तो OTP automatic यहाँ पे फिल हो गया है। अब हम यहाँ नीचे से सबमिट पे क्लिक करेंगे तो देखिए हम यहाँ पर माई कार्ड वाले वेबसाइट में लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ माई कार्ड वाले सेक्शन में दिया है फर्स्ट नंबर पे क्रेडिट कार्ड है, जो कि ये है हमारा फिजिकल क्रेडिट कार्ड और नीचे वाला है वर्चुअल क्रेडिट कार्ड। यहाँ है डेबिट कार्ड। यदि हम इस पर क्लिक करते हैं तो अभी यहाँ पे कोई भी डेबिट कार्ड शो नहीं हो रहा है। डेबिट कार्ड को हमें यहाँ पे लिंक करना पड़ेगा, ठीक है। ये जो फिजिकल क्रेडिट कार्ड है इसका CVV नंबर तो इस कार्ड के ऊपर ही दिया होता है, लेकिन जो वर्चुअल क्रेडिट कार्ड है इस वर्चुअल क्रेडिट कार्ड पे नंबर तो दिखाई देता है लेकिन इसका CVV नंबर पता नहीं चलता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस वर्चुअल क्रेडिट कार्ड पे इस तरीके से एक बार क्लिक करेंगे। उसके बाद हम थोड़ी देर इंतजार करेंगे। यहाँ पर हमारे कार्ड का डिटेल आ चुका है। ये है वर्चुअल क्रेडिट कार्ड और यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो लिखा है कार्ड डिटेल्स, इस पर क्लिक करना है। अब हमें यहाँ डालना है डेट ऑफ बर्थ, यानी जिसके नाम से क्रेडिट कार्ड होगा उसका डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर डालना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद प्रोसीड टू वेरीफाई इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ लिखा है open HDFC bank page, नीचे लिखा है प्रोसीड, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ बोला है login into HDFC bank, यानी HDFC bank के वेबसाइट में हमें लॉगिन करना है। और लॉगिन हम तीन तरीके से कर सकते हैं। पहला है नेट बैंकिंग से, दूसरा है डेबिट या ATM कार्ड से और तीसरा है क्रेडिट कार्ड से। हमारे पास क्रेडिट कार्ड है तो हम क्या करेंगे, इस क्रेडिट कार्ड को ही यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे क्रेडिट कार्ड का लास्ट का चार अंक, उसका एक्सपायर डेट यहाँ पे डाल देते हैं।
यहाँ पे डालना है अपने क्रेडिट कार्ड का चार अंकों का पिन, यानी एटीएम पिन। यहाँ पे इसका टर्म्स एंड कंडीशन है, इसके चौकोर बॉक्स में इस तरीके से चेक मार्क कर देंगे। सबसे नीचे दिया है वेरीफाई कार्ड, इस पर क्लिक करेंगे। अब थोड़ी देर इंतजार करेंगे। ओटीपी आ गया है, ओटीपी को हम यहाँ से अलाउ कर देंगे। जैसे ओटीपी अलाउ करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल हो जाएगा। अब इसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। बस हमें इतना ही करना है। और यहाँ पर देखिए हमारे इस वर्चुअल क्रेडिट कार्ड का पूरा डिटेल आ चुका है। ये है हमारे वर्चुअल क्रेडिट कार्ड का नंबर, यहाँ दिया है एक्सपायर डेट और इस साइड में दिया है CVV नंबर। तो ये आँख वाला बंद है, इसे हम इस तरीके से क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम CVV नंबर पता कर सकते हैं। इसका हम एक बार स्क्रीनशॉट ले लेते हैं क्योंकि यहाँ से जल्दी गायब हो जाता है। देखिए वापस यहाँ पे गायब हो चुका है, आ गया कार्ड डिटेल्स। हमें दोबारा से पूरा प्रोसेस कंप्लीट करना पड़ेगा, तब जाके हम CVV नंबर पता कर सकते हैं। अब एक काम करते हैं कि हम यहाँ से लॉग आउट होते हैं और जो स्क्रीनशॉट हमने लिया है उसे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ठीक है, अब यहाँ से हम पूरी तरह से बैक हो जाते हैं पहले। ठीक है, और फाइल मैनेजर को अपने मोबाइल में ओपन करेंगे। देखिए हमने यहाँ पे स्क्रीनशॉट लिया था, तो हमारे इस वर्चुअल क्रेडिट कार्ड का CVV नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग भी HDFC बैंक के वर्चुअल क्रेडिट कार्ड या फिर वर्चुअल डेबिट कार्ड का CVV नंबर पता कर सकते हैं। तो ये जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।